Now turn up.
दीपावली आई है तो पटाखे तो फूटेंगे ही, जिसे जो कहना है कहता रहे। लेकिन पटाखे फोड़ते समय या पटाखे चलाते समय हमें भी कुछ सावधानियों का ध्यान रखना है। वो कौन सी सावधानियाँ हैं? जैसे जहाँ तक संभव हो कम आवाज़ वाले पटाखों का उपयोग करें। ज़्यादातर स्मोकलेस स्मोकलेस पटाखे चलाएँ ताकि बधिरता नहीं होगी। ऐसे पटाखों का उपयोग करें जिसमें रसायनों का उपयोग ना हो। बच्चों को अकेले में पटाखे न चलाने दें, ये बहुत ज़रूरी बात है। पटाखे चलाते समय नायलॉन, टेरीकॉट, रेशम के ढीले वस्त्र ना पहने और हाथ में लेकर पटाखे ना चलाएँ। पटाखे चलाने के बाद बचे कचरे को घरेलू कचरे के साथ ना रखें। नायलॉन के कपड़े नायलॉन के कपड़े ना पहने। पटाखे चलाते समय कॉटन के कपड़े पहनना बेहतर होता है। पटाखे चलाने के लिए माचिस या लाइटर का इस्तेमाल बिल्कुल ना करें, क्योंकि इसमें खुली फ्लेम होती है जो कि ख़तरनाक हो सकती है। रॉकेट जैसे पटाखे तब बिल्कुल ना चलाएँ जब ऊपर कोई रुकावट हो, मसलन पेड़, बिजली के तार। पटाखों के साथ एक्सपेरिमेंट या खुद के पटाखे बनाने की कोशिश कभी ना करें। सड़क पर पटाखे ना चलाएँ। एक पटाखा चलाते वक्त बाकी पटाखे आसपास ना रखें। कभी भी अपने हाथ में पटाखे ना अनार को कभी भी हाथ में लेकर ना चलाएँ। हैप्पी दिवाली, अच्छे।